नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुरेश परिहार आज आप सभी के लिए टॉपिक लेकर आया हूं नींद पर कि नींद गई तो सब गया और नींद सही तो सब सही। दोस्तों, आज का टॉपिक विशेष तौर पर युवाओं के लिए है, पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए है, जो अपनी पूरी एनर्जी पढ़ाई में लगाना चाहते हैं, भले वो मेडिकल से संबंधित हो, भले वो इंजीनियरिंग से संबंधित हो, या फिर वो I S R S की पढ़ाई कर रहे हैं या फिर किसी भी प्रकार की पढ़ाई कर रहे हैं। यूथ के साथ नींद के बारे में एक खास दिक्कतें रहती है और उसी दिक्कत की मैं आपसे आज चर्चा करूंगा। मेजोरली क्या होता है कि जो नींद है उसका एक साइकिल होता है कि एक निश्चित टाइम पर आपके माइंड के अंदर कुछ केमिकल रिलीज होते हैं, जिसमें एक मेलाटोनिन स्पेशल केमिकल है और वो फिर आगे एक साइकिल स्टार्ट करता है। वहाँ से एक केमिकल रिएक्शन होती है जो आगे चलती है और उस पूरी केमिकल रिएक्शन के बाद में माइंड के कुछ सिस्टम अपने आप काम करने लग जाते हैं और माइंड के कुछ सिस्टम जो है वो बंद हो जाते हैं और हम एक सात से आठ घंटे की एक रेस्टिंग पोजीशन में चले जाते हैं, जहाँ से हमें बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलती है, जहाँ से हमारे माइंड की बहुत ही शानदार सफाई होती है और वहाँ से हम तरोताज़ा होकर फिर आगे के दिन के अंदर हम काम करने में जुट जाते हैं और हमारा सौ परसेंट सही तरीके से हम काम करते हैं। दोस्तों, अगर नींद नहीं आएगी, हो सकता है आगे के दिन में आपको सिर दर्द की समस्या रहे। नींद नहीं आएगी तो सिर का भारीपन रह सकता है। नींद नहीं आएगी तो आप अपनी पढ़ाई में अच्छे से ध्यान नहीं लगा पाओगे। नींद नहीं आएगी तो आपको पढ़ने का भी मन नहीं करेगा, खासतौर पर यूथ के लिए। और ये बात दूसरों के लिए भी लागू है कि आप कोई भी जो भी काम करते हो उसमें आप अपना हंड्रेड परसेंट, सौ परसेंट नहीं लगा पाओगे। दोस्तों, अब यूथ की बात करें और नींद की बात करें तो यूथ के साथ में एक खास समस्या और रहती है कि नॉर्मली जो साइकिल है नींद का वो लगभग चौबीस घंटे का रहता है कि चौबीस घंटे के अंदर एक टाइम ऐसा आएगा कि रात के ग्यारह बजे हैं तो आपको नींद आना स्टार्ट हो जाएगी, पंद्रह से बीस मिनट के अंदर नींद आ जाएगी और सुबह के लगभग सात बजे के आसपास आप अगर उठते हो तो उस टाइम आप उठ जाओगे। लेकिन यूथ का माइंड क्योंकि बहुत तेज़ चलता है तो इनका जो स्लीप साइकिल है वो थोड़ा सा एडवांस होने की कोशिश करता है। अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो अपने आप सात की बजाय आपको नींद जो है, जाग जो है वो साढ़े सात या फिर आठ बजे आएगी, अपने आप थोड़ा सा आगे खिसकेगा। और ये जैसे ही आगे खिसकता है, रात को जो सोने का टाइम है वो भी थोड़ा सा आगे खिसक जाएगा। इसके अंदर होगा क्या कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि देखते ही देखते आपका जो नया साइकिल है वो लगभग एक घंटे डेढ़ घंटे लेट हो गया है और आगे वाला साइकिल जो है उठने का वो भी लेट हो गया है।
और ये होते होते आपकी नींद जो है वो डिस्टर्ब हो जाएगी, रात को ढंग से नींद नहीं आएगी, सुबह ढंग से जाग नहीं आएगी, तो आपका ये पूरा जो सिस्टम है वो गड़बड़ हो जाएगा दोस्तों। और इस एक ख़ास बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप यूथ हो, आप अच्छे से पढ़ना चाहते हो, तो सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि सुबह उठने का जो टाइम है वो आपका फिक्स हो। सुबह उठने का टाइम को आप फिक्स रखें और रात के सोने का जो टाइम है वो भी आपका फिक्स हो और उसको भी आप फिक्स रखें। और वो सारी चीज़ें जो रात के सोने के टाइम के अंदर आपको डिस्टर्ब कर सकती है, आपका स्लीप साइकिल आगे कर सकती है, उन पर आप ख़ास तौर पर ध्यान दें। कौन-कौन सी बातें हैं वो? सबसे पहली बात और सबसे ज़रूरी बात आज के ज़माने में आपका मोबाइल। मोबाइल के अंदर भी उसकी स्क्रीन और उसके अंदर इंटरनेट का कनेक्शन। अगर आप रात के 10 बजे इसके अंदर एक ग्रे मोड होता है कि भाई गुड नाइट मोड भी उसको कहते हैं, अगर आप वो दबा दो अपने आप वो रात के जैसे ही 10 बजेंगे आपकी जो स्क्रीन है वो ब्लैक एंड वाइट हो जाएगी। अब कलरफुल स्क्रीन को देखना आपको अच्छा लगेगा, माइंड उससे ज़्यादा एक्टिवेट होता है, जबकि ब्लैक एंड वाइट जो स्क्रीन है उससे माइंड इतना ज़्यादा एक्टिवेट नहीं होगा, तो आपका फ़ायदा हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि रात के 10 बजने के बाद में इंटरनेट सेवा बंद, आपकी नेट की सेवा बंद, और वो सारी चीज़ें जो नेट के द्वारा, इंटरनेट के द्वारा चलती है, अगर वो बंद हो जाएगी तो आपके अंदर, आप रात के सोने से पहले जैसे ही मोबाइल देखते हो तो माइंड के अंदर एक रिवार्ड सिस्टम एक्टिवेट होता है और वो आपकी नींद को डिस्टर्ब करता है। तो आपके तो ऑलरेडी आपका स्लीप साइकिल आगे जाने की संभावना है और इसके अंदर मोबाइल जो है वो एक एक्स्ट्रा एफर्ट्स डाल देता है और इसकी वजह से आपकी नींद डिस्टर्ब हो जाएगी और नींद गई तो सब गया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप नींद के बारे में बहुत अच्छे से समझे हो और ये नींद कैसे डिस्टर्ब हो ज-, हो सकती है, आपके अंदर ये समस्या ज़्यादा आती है, इसके बारे में भी आप समझे हो। और तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक करें, आप अपनी बातों को हमें कमेंट के थ्रू भेजें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और हमारा YouTube channel mind care doctor Suresh Pariyar के नाम से उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, उसको फॉलो करें, फेसबुक पेज को भी लाइक करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।